मुराथावाद के थाना मुगलपुरा शेतर के अंतरकत मुहलब बर्वलान निवासी पीतल कारुबारी मुहमत उस्मान को एक बार फिर दूसरी पत्नी द्वारा उक्पिरण के जाने का आरूप लगाया गया है जिसके बाद मुहमत उस्मान को महिला थाने पहुशना पड़ा पिछले काफी समय से मुहमत उस्मान का अपनी पहली पत्नी रफद के साथ विवाज चल रहा था इस मामले में एक दूसरे के खिलाफ थाना मुगलपुरा में तहरीर देकर कारवाही की गए थी जिसमें कोर्ट के माद्यम से उस्मान द्वारा तलाक की कारवाही की गए थी पहली पत्नी को भी अपने घर बुला लिया जिसके शिकायत महिला थाने में F.I.R कराने के लिए की गई है उस्मान की दूसरी पत्नी ने पत्रकारों को जानकारी दी बताया कि यदि उसे इंसाफ नहीं मिला तिवे पुलिस के वरिश अधिकारियों एवं मुख के मंदरे से चाहाँ सब्सक्राइब करता है तो सब्सक्राइब में इंसाफ चाहते हैं यह न को मुझे बहुत परेशान हुए मुझे बाहर है। वही इस मामले में जब महम्मद उस्मान से बात की गई तो उसने अपना पक्ष रखते हुई कहा कि उस पर लगाये के इल्जाम बेबुनियाद हैं मुहम्मद उस्मान ने जानकारी देती में बताया रखने हो तो लेकिन उसके घेरवा लेज़ा है वह नहीं मान रहे हैं आपके साथ यह था नहीं होता कि कर दूकर बार भार आपका थाने माच जबाद आज फिर यह वामला बार आप यह वहारा क्या परिशान कर रहा है महिला को बार बार शादी कर रहा है क्या है पुरा वामला नहीं है पैसे की डिमांड कर रही है कि उसे छोड़ दो और नहीं तो मुझे पैसा देओ उसे रखो के तो पहली वाली पतनी को आपने तलाग देजी ती कोट से तलाग हुई थी अभी अभी है थी पतना वह केस चल रहे हैं अच्छा इनका कुछ भी नहीं हुआ इनका यारोप है पहले वाली पतनी के कई बार जगड़े हो चुके हैं आपके कईड़वार संग्यान में आचुके हुआ पत शातन ने करा दिया है